नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। एंड गाइस, आज से हम एक न्यू सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं। तो शाम के टाइम या तो आपको लाइव लेक्चर नाइन के आसपास मिल जाएगा या नाइन थर्टी से हम उसको लाइव भी कर देंगे। एंड आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं वो हम स्टडी करेंगे। ओके, आप इसे as a model test paper भी ले सकते हैं, क्योंकि जिन क्वेश्चंस की एग्ज़ाम में आने की पॉसिबिलिटी सबसे ज़्यादा है वो सारे के सारे क्वेश्चन हम मिक्स पैटर्न में आपके साथ डिस्कस करेंगे। ओके, तो आज हम आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आए हैं। आज हम साइकोलॉजी की जितने भी आपके पास theories हैं उन सभी थ्योरी को आपके सामने यहाँ पे लेके आए हैं। जो भी इंपॉर्टेंट वर्ड्स हम वहाँ पे यूज़ करते हैं वो हम आपके लिए लेकर आए हैं। ओके, एंड अगर आपको बीच में लगता है कि कोई थ्योरी किसी और ने दी है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम उसे चेक करेंगे एंड नेक्स्ट वीडियो में उसको करेक्ट करके आपके सामने लेकर आएंगे। ओके, क्योंकि इतनी ज़्यादा theories हैं, इनको बनाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। बाई चांस हो जाता है कि uh, जब हम इनको राइट करते हैं तो आगे पीछे ये हो जाते हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्टली जो हमारे पास एक वर्ड आता है आपके पास सेफेलो कॉडल, तो ये काफ़ी टाइम वर्ड जो है आपके पास यहाँ पे यूज़ होता है। और इसका मीनिंग क्या होता है आपके पास कि जो डेवलपमेंट है हमारे पास वो किस तरफ चलती है, हेड टू टो की तरफ हमारे चाल चलती है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास एक और वर्ड आता है प्रॉक्सीमोडिस्टल। ओके, तो ये वर्ड आपके पास किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, ये भी आपके पास आपकी डेवलपमेंट को रिप्रेजेंट करेगा और ये हमारे पास रिप्रेजेंट करता है सेंटर टू आउटवर्ड की तरफ। ओके, किस तरफ को, सेंटर टू आउटवर्ड की तरफ जो है आपके पास ये रिप्रेजेंट करता है। नेक्स्ट हमारे पास आती है सोशल कोग्निटिव थ्योरी। तो सोशल कोग्निटिव थ्योरी हमारे पास किसने दी थी, तो सोशल कोग्निटिव थ्योरी हमारे पास दी थी N E Miller and J Dollard ने इन 1941 में। ओके, हमारे पास एक काफ़ी टाइम एग्जाम में पूछा गया है नेचर वर्सेस न्यूटर। तो ये जो आपके पास एक द्वंद्व है नेचर वर्सेस न्यूटर, ये किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है? जो हमारे पास नेचर है वो हमारे पास हेरिडिटी को रिप्रेजेंट करता है, जो हमारे पास न्यूटर है वो हमारे पास एनवायरनमेंट को रिप्रेजेंट करता है। ओके, तो नेचर वर्सेस न्यूटर किस चीज़ को रिप्रेजेंट करेगा, हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट। ओके, मैं आपको एक सजेशन देना चाहूँगा, यहाँ पे हो सकता है कि आपको राइटिंग अच्छी ना लगे हाँ, क्योंकि थोड़ा काफ़ी ज़्यादा कंजेस्टेड मैंने लिख दिया है, मगर आप खुद एक शीट लीजिए एंड उसके ऊपर इनको राइट कीजिए अच्छे से, क्योंकि जब आप राइट करोगे तो आपको काफ़ी हेल्प होगी इनको याद करने में। ओके, नेक्स्ट हमारे पास एक स्टेटमेंट आती है, एनीथिंग इमीडिएटली सराउंडिंग। ओके, यानी कोई भी चीज़ हम अपनी सराउंडिंग से इमिटेट करते हैं। Okay, immediately surrounding an object and exerting a direct influence on it, कि जो हमारा एनवायरनमेंट है वहाँ से हम सब कुछ सीखते हैं। ओके, कोई चीज़ें हमारे चारों तरफ हो रही है उसको भी हम सीख रहे हैं, तो हम डायरेक्टली अपने इन्फा जो भी हमारा एनवायरनमेंट है उसकी तरह हम बनते हैं। तो बात किसने कही थी आपके पास, पी जिस वर्ड ने आपके पास ये कही थी। ओके, नेक्स्ट हमारे पास टर्म आती है ईबीएस, यानी जो हमारा एनवायरनमेंट है, is an external force which influences. तो ये बात किसने कही थी आपके पास? ई जे रॉस ने आपके पास कही थी। ओके, नेक्स्ट हमारे पास आती है लुकिंग ग्लास सेल्फ थ्योरी। तो लुकिंग ग्लास सेल्फ थ्योरी हमारे पास किसने दी थी? लुकिंग ग्लास सेल्फ थ्योरी हमारे पास दी थी चार्ल्स हर्टन कोले ने। ओके, याद रखिएगा चार्ल्स हर्टन कूले ने हमारे पास ये थ्योरी दी थी आपके पास। ओके, नेक्स्ट हमारे पास सोशल सेल्फ थ्योरी। तो सोशल सेल्फ थ्योरी किसने दी थी हमारे पास? जॉर्ज हर्बर्ट मेड ने। ओके, याद रखिएगा सोशल सेल्फ थ्योरी, थोड़े थोड़े नाम में चेंज है, जैसे सोशल कोग्निटिव थ्योरी हो गया, सोशल सेल्फ थ्योरी आपके पास हो गया। ओके, नेक्स्ट हमारे पास प्याजे था। आपको पता है प्याजे ने हमारे पास थ्री या फोर टर्म्स दी थी। तो प्याजे ने आपके पास कोग्निशन से थ्योरी दी थी, इसमें उसने आपके पास स्कीमा वर्ड यूज़ किया था, उसने आपके पास इसी में असिमिलेशन वर्ड यूज़ किया था, इसी में उसने आपके पास अकोमोडेशन वर्ड यूज़ किया था, इसी में उसने आपके पास इक्विलिब्रियम या इक्विलिब्रियम या इक्विलिब्रेशन वर्ड यूज़ किया था। ओके, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, इनको हम नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में भी स्टडी करेंगे कि स्कीमा क्या होता है हमारे पास एंड असिमिलेशन हमारे पास क्या होता है, अकोमोडेशन हमारे पास क्या होता है, इक्विलिब्रेशन हमारे पास क्या होता है। ओके, इसने स्टेजेस दी थी आपके पास। फर्स्टली सेंसर मोटर स्टेज थी आपके पास जो कि टू तक आती है। प्री ऑपरेशनल स्टेज आपके पास टू से सेवन के बीच में आती है। कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज आपके पास सेवन टू इलेवन के बीच में आती है। फॉर्मल ऑपरेशन स्टेज आपके पास इलेवन टू फिफ्टीन के बीच में आती है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं कोहलबर्ग की तरफ। तो कोहलबर्ग ने हमारे पास दी थी मॉरल डेवलपमेंट थ्योरी। क्या दी थी हमारे पास? मॉरल डेवलपमेंट थ्योरी। और इन्होंने इसमें स्टेजेस भी दी थी आपके पास, जैसे इन्फेंसी आपके पास होगी जो कि वन टू एटीन मंथ के जो बच्चा है उसके बीच में आएगी। देन अर्ली चाइल्डहुड जो कि आपके पास अट्ठारह महीने का बच्चा और तीन साल के बीच में आपके पास आएगी। देन प्री स्कूलर जो कि थ्री टू सिक्स ईयर के बीच में होती है। लेटर चाइल्डहुड आपके पास सेवन टू टेन ईयर के बीच में होती है। Pre teen and teen stage तो ये आपके पास इलेवन टू एटीन के बीच में होती है। ओके, देन नेक्स्ट चलते हैं हम वाइगोत्स्की के लिए। तो इन्होंने आपके पास सोशो कल्चरल डेवलपमेंट दिया था। क्या दिया था हमारे पास इन्होंने? सोशो कल्चरल डेवलपमेंट दिया था वाइगोत्स्की ने। ओके, और इन्होंने इसमें वर्ड यूज़ किए थे आपके पास जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, जिसमें आपके पास वर्ड आता है स्कैफोल्डिंग। ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है, डायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। स्कैफोल्डिंग बेसिकली जैसे मान लीजिए मैं टीचर हूँ, एक स्टूडेंट मेरे पास आता है, तो हमारे बीच में क्या है, एक गैप है। ओके, एक एजुकेशन का गैप है, जो चीज़ें मुझे आती है वो उसको नहीं आती, तो मैं उसे सिखाऊंगा एंड मैं कोशिश करूंगा कि वो मेरे लेवल तक आ जाए। ओके, यानी उस गैप को जब हम फिलअप करने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पे हमारे पास एक कंसेप्ट लगता है स्कैफोल्डिंग। ओके, तो इस वर्ड को याद रखिएगा, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट इन्होंने दिया था। प्राइवेट स्पीच का कंसेप्ट इन्होंने दिया था कि बच्चा खुद से बात करता है।
मेक बिलीव का कंसेप्ट इन्होंने दिया था। ओके, नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे आती है थ्योरी ऑफ प्रोग्रेसिव एजुकेशन। तो थ्योरी ऑफ प्रोग्रेसिव एजुकेशन आपके पास किसने दी थी? जीन जैक रूसो ने। Okay, and theory of same progressive education आपके पास जॉन डीवे ने भी दी थी, जिन्होंने आपके पास चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन का भी फेवर किया था, जिसमें उन्होंने आपके पास लैब स्कूल को भी इंक्लूड किया था। ओके, और इन्हीं के बीच में आपके पास humanist theory, constructivism and monastery method, okay, ये सारी चीज़ें इसमें आपके पास आती है। ओके, तो हमारे लेक्चर्स ऑलरेडी इनके लिए प्रेजेंट है। आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो और मैंने लिंक में भी आपको प्लेलिस्ट सॉरी डिस्क्रिप्शन में भी मैंने आपको जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक दिया है, तो वहाँ से आप एक बार चेक कर लीजिए। वहाँ पे ये सारी की सारी चीज़ें, चाहे जीन जैक रूसो हो, चाहे आपके पास ह्यूमनिस्ट थ्योरी हो, चाहे आपके पास कंस्ट्रक्टिविज्म की थ्योरी हो, ओके, लैब स्कूल को लैब स्कूल हो गया, चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन हो गया, ये सारी चीज़ें काफ़ी अच्छे से काफ़ी डिटेल में ऑलरेडी मैं वहाँ पे आपको करवा चुका हूँ। ओके, नेक्स्ट हमारे पास आती है किंडरगार्टन। तो किंडरगार्टन आपके पास किसने दिया था? फॉबेल ने। Okay, unifactor theory Alfred Binet and Terman ने हमारे पास दी थी। टू फैक्टर थ्योरी हमारे पास चार्ल्स स्पीयरमैन ने दी थी। ओके, थ्री स्टैंडम थ्योरी ये आपके पास Raymond Cattell and John Horn ने आपके पास दी थी। ओके, नेक्स्ट हमारे पास यहाँ आती है प्राइमरी मेंटल एबिलिटी थ्योरी, जो कि आपके पास लुइस थर्स्टन ने आपके पास दी थी। ओके, नेक्स्ट हमारे पास आता है मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी, ये आपके पास हॉबर्ट गार्डनर ने दी थी। ओके, हॉबर्ट गार्डनर ने आपके पास मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी दी थी। नेक्स्ट हमारे पास है ग्रुप फैक्टर थ्योरी, तो ये आपके पास थर्स्टन ने दी थी और इन्होंने नाइन फैक्टर जो है इसमें आपके पास डिस्कस किए हैं। ओके, तो ये भी वीडियो हम पहले से बना चुके हैं। ट्राई आर्किक थ्योरी ऑफ इंटेलिजेंस, तो ट्राई आर्किक थ्योरी ऑफ इंटेलिजेंस हमारे पास दी थी रॉबर्ट स्टर्नबर्ग ने। किसने दी थी? रॉबर्ट स्टर्नबर्ग ने। ट्राई डायमेंशनल थ्योरी, तो ट्राई डायमेंशनल थ्योरी आपके पास किसने दी थी? गल्फोर्ट ने। Okay, three tri tri dimental theory, okay, not dimensional, dimental theory. Okay, tri dimental theory आपके पास किसने दी थी? गल्फोर्ट ने। नेक्स्ट है हमारे पास मल्टीपल फैक्टर थ्योरी, किसने दी थी आपके पास? थॉर्नडाइक दी, थॉर्नडाइक ने आपके पास दी थी। थॉर्नडाइक ने यहाँ पे आपके पास लॉ ऑफ लर्निंग भी दिए थे आपके पास। ओके, इन्होंने एस आर यानी स्टिमुलस एंड रिस्पॉन्स की थ्योरी दी थी। कनेक्टिज्म को यहाँ पे इन्होंने रिप्रेजेंट किया था। ट्रायल एंड एरर थ्योरी इन्होंने आपके पास दी थी। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा थ्योरीज जो है जो आपके पास थॉर्नडाइक हैं इन्होंने आपके पास दी है। ओके, या थॉर्नडाइक है आपके पास, इन्होंने आपके पास यहाँ पे दी है। नेक्स्ट हमारे पास आता है फाइव मेंटल थ्योरी, तो आपके पास जॉर्ज केली ने दी है। Okay, standard Binet test, intelligence test. Okay, तो अल्फ्रेड बिनेट या स्टैनफोर्ड बिनेट टेस्ट यानी mental age divided by chronological age into hundred. Okay, नेक्स्ट आपके पास आता है विस्लर इंटेलिजेंस टेस्ट, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं W I S C R के साथ, ओके, और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं डब्ल्यू ए आई एस के साथ, ओके। यहाँ पे थोड़ा कंजेस्टेड हो गया था ये सारा। तो यहाँ पे आपके पास है कि किसने कहा था कि जो टीचिंग है आपके पास वो ट्राइपोलर प्रोसेस है, ओके। तो जो एडम स्मिथ थे आपके पास, या आपके पास जो स्मिथ थे, इन्होंने आपके पास कहा था कि जो आपके पास टीचिंग है वो एक ट्राइपोलर प्रोसेस है, ओके। और जो आपके पास एडम थे, एडम ने कहा था कि जो टीचिंग है आपके पास वो एक बाईपोलर प्रोसेस है, ओके। प्ले वे मेथड, हाँ, किसने इंक्लूड किया था आपके पास, हेनरिक ने, ओके। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास आते हैं, ओके, अब थोड़ा सा लैंग्वेज से रिलेटेड है, क्योंकि पियाजे ने क्या कहा था, वाइगोत्स्की ने आपके पास क्या कहा था, ओके, एंड वोम चॉम्स्की ने आपके पास क्या कहा था। तो जो पियाजे थे इन्होंने आपके पास क्या कहा था कि फर्स्टली आपके पास थॉट आएगा, यानी thought came before language, okay. Vygotsky का अपोजिट कंसेप्ट था, इन्होंने क्या कहा था कि लैंग्वेज एंड थॉट जो है वो इंडिपेंडेंटली है, कि बच्चे में हो सकता है लैंग्वेज पहले आए या बच्चे में हो सकता है थॉट पहले आए, ओके। तो ये दोनों क्या है आपके पास एक इंडिपेंडेंट प्रोसेस है। मगर पियाजे का थोड़ा एक स्टेट कंसेप्ट था, इन्होंने कहा था कि थॉट जो है आपके पास या थॉट जो है वो thought came before language, okay, यानी पहले आपके पास लैंग्वेज आएगी देन आपके पास थॉट्स आएंगे, ओके। Then boom Chomsky की बात करें तो उन्होंने कहा था कि सारी की सारी जो लैंग्वेज है वो हमारी बायोलॉजी के ऊपर डिपेंड करती है, ओके। नेक्स्ट है हमारे पास father, father of modern psychology, okay. तो ये क्वेश्चन डिफरेंट डिफरेंट बुक्स में आपको डिफरेंट डिफरेंट देखने को मिलेगा, ओके। तो इस क्वेश्चन को uh, जो आंसर है वो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ओके। यहाँ पे हमारे पास विलियम मिक्स मिलर जो है हमने इसका यहाँ पे आंसर लिखा है। अब आप हमें कमेंट करके बताइए कि फादर ऑफ मॉडर्न साइकोलॉजी किसको रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि इसका गूगल के ऊपर भी हमें डिफरेंट डिफरेंट आंसर जो है वो मिल रहा है, ओके। सम टाइम आपको इसका आंसर अलग मिलेगा, कहीं पे आपको इसका आंसर अलग मिलेगा, ओके। नेक्स्ट हमारे पास कुछ एबिलिटीज़ है, ओके। ये क्वेश्चन आपके लिए है, तो जिसको भी कंफर्म हो वो हमें कंफर्म करके इसको बता दें, ओके। नेक्स्ट हमारे पास आता है डिसेबिलिटी। तो कौन-कौन सी डिसेबिलिटी बेसिकली होती है, जैसे फर्स्ट आता है डिसग्राफिया। तो जो डिसग्राफिया आपके पास वो रिटर्न यानी ग्राफ बनाते हैं हाथों से, तो रिटर्न में आपके पास प्रॉब्लम है, यानी ऑर्थो पेडोलॉजिकल प्रॉब्लम आपके पास होती है, ओके।
Then neuro development type आपके पास जैसे attention deficit hyper activity disorder हमारे पास हो जाता है, ए डी एच डी हमारे पास हो गया। इसमें हमें जो अटेंशन है वो स्टूडेंट की क्लास में फिक्स नहीं होती, ओके, जिसको आपके पास न्यूरो डेवलपमेंट टाइप की अगर ये प्रॉब्लम हो तो। डिसकैलकुलिया, तो डिसकैलकुलिया आपके पास क्या होगा, कैलकुलिया से आप याद रखते हैं कैलकुलस, ओके, तो डिस कैलकुलिया आपके पास क्या होगा, logical and mathematical abilities, okay. Dyspraxia, तो डिस्प्रेक्सिया हमारे पास मोटर एबिलिटीज़ को रिप्रेजेंट करता है। डिसलेक्सिया हमारे पास न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर को रिप्रेजेंट करता है। इसमें हमारे पास बेसिकली ये लैंग्वेज डिसऑर्डर है हमारे पास, ओके, जो कि रीडिंग डिसऑर्डर होता है या स्पेसिफिक टाइप की आपके पास डिसेबिलिटी भी हमारे पास ही होती है, ओके। नेक्स्ट है यहाँ पे हमारे पास आता है ए पी डी, ओके, यानी ऑडिटोरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर। तो ये आपके पास लिसनिंग से रिलेटेड है, ओके। अगर आपके पास कोई भी डिसऑर्डर है जो कि रिलेटेड है लैंग्वेज कंप्रीहेंशन से, तो वो हमारे पास होगा एफिसिया, ओके। Then हमारे पास है पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस, तो ये आपके पास डेवलपमेंट डिसऑर्डर से रिलेटेड है, ओके। तो याद रखिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हैं आपके पास। एंड नेक्स्ट वन जो हमारे पास यहाँ पे आएगा, ओके, अब हमारे पास यहाँ पे आती है आईक्यू से रिलेटेड टर्म। आपने पढ़ा होगा गुड स्टूडेंट एंड थोड़ा मेंटली रिटायर्ड होते हैं, तो यहाँ पे हमने 130 प्लस से लिखा है, बाकी जो इससे पीछे हैं वो काफ़ी कॉमन है आपके पास, ओके। तो फर्स्टली यहाँ पे हमारे पास होता है 130 टू 144 के बीच में, तो उन्हें हम कहते हैं मॉडरेटली गिफ्टेड, ओके, यानी जो काफ़ी ज़्यादा गिफ्टेड आपके पास है, ओके। 145 से 159 के बीच आता है हाईली गिफ्टेड, ओके। Then 169 से 179 के बीच आपके के पास आता है एक्स पेक्शनली गिफ्टेड, ओके, यानी काफ़ी ज़्यादा वो आपके पास गिफ्टेड हैं, यानी काफ़ी ज़्यादा उनमें एक्सेप्शंस आपके पास या एक्सेप्शनली गिफ्टेड स्टूडेंट्स हैं वो, ओके। एंड नेक्स्ट हमारे पास था 180 प्रोफाउंडली गिफ्टेड, ओके, तो ये तो अब अब हो गया आपके पास। नेक्स्ट हमारे पास आता है रीइंफोर्समेंट। तो रीइंफोर्समेंट यानी बी एफ स्किनर के द्वारा आपके पास दी गई थी। क्लासिकल कंडीशनिंग हमारे पास थ्योरीज है, दो तीन थ्योरीज इसके अंदर आती है। आपके पास वॉटसन की थ्योरी आती है, पैवलॉव की आपके पास इसमें थ्योरी आती है, ओके। बी एफ स्किनर की आपके पास, जिन्होंने यहाँ पे स्टिमुलस एंड रिस्पॉन्स को रिप्रेजेंट किया था, ओके, जहाँ पे उन्होंने हंग्री रैट आपके पास यूज़ किया था, ओके। तो कंडीशनिंग थ्योरी है आपके पास। कोहलर की हमारे पास इंसाइट थ्योरी आती है, जिन्होंने उसमें आपके पास चिंपैंजी के ऊपर जो है एक्सपेरिमेंट किया था। मॉस्लो की आपके पास हिरार्की ऑफ नीड, ओके, जो मॉस्लो है आपके पास उनकी हिरार्की ऑफ नीड की आपके पास थ्योरी आती है, जिन्होंने उसमें आपके पास साइकोसोशल एंड स्लीप को या सेफ्टी को रिप्रेजेंट किया था, ओके।
यानी इनकी थ्योरी नीड के ऊपर थी। First need is psychological, second is safety. Okay, psychological आपके पास जैसे आपके पास नींद आ गई यानी रेस्ट करेंगे, सेफ्टी हो गई, सेफ्टी में आपके पास आपकी सिक्योरिटी से रिलेटेड होती है। ओके, साइकोलॉजी के आपके पास जैसे ऑक्सीजन हो गई, आपके पास सेक्स हो गया, स्लीप हो गई, rest, food, drink. Okay, and safety में आपके पास जैसे uh, या सेफ्टी यानी आप सिक्योर फील करें वहाँ पे। ओके, नेक्स्ट हमारे पास है साइको एनालिसिस थ्योरी, यानी ये आपके पास दी थी सिग, सिगमंड फ्लूइड ने। ओके, सेक्स अर्ग से रिलेटेड है आपके पास इड, ईगो, सुपर ईगो को इन्होंने रिप्रेजेंट किया था। Okay, and psycho social theory या साइको सोशल डेवलपमेंट थ्योरी जो कि आपके पास एरिक एरिक्सन ने दी थी। ओके, काफ़ी कॉमन theories हैं और बेसिकली आपने पहले भी स्टडी की होंगी, तो आप इनमें अगर आपको बाई चांस लगता है कि यहाँ पे कोई मिस्टेक है या कोई थ्योरी गलत बताई गई है तो आप हमें कमेंट करके बताइए ताकि हम अपनी वीडियो में उसको आगे इम्प्रूव कर सकें। ओके, तो आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.